दोस्तों आपने कई लोगों को तामे के बरतन में पानी रखकर पीते हुए देखा होगा यह स्वास्त के नजरिये से बहुती लाबकारक है तो चलिए सुनते हैं इसके क्या लाबदायक गुण है तामे के पानी बहुती शुद्ध माना जाता है यह शरीर में कौपर की कमी को पूरा करता है तता शरीर में पैदा होने बाले जीवानों को यह नस्ट करता है जो की हमारे श्वास्त के लिए हानी कारत होते हैं यह सभी प्रकार के वेक्टिरिया को खत्म करता है जिससे की डाइरिया, डिशेंटरी, पीलिया जैसी बीमारियां शरीर में पैदा नहीं हो पाती तामर जल को पीने से यह एंटी इंफ्लामेटरी गुरों को दरसाता है जिसके कारण सरीर में दर्द होना, एठन होना, सूजन की समश्या समाप्त होने लगती है यह आर्थ्राइटिस की प्रॉलम को समाप्त करने में बहुत ही अच्छा फाइदे मन्द है तामर जल में एंटी ऑक्षिदेंट प्रॉपर्टी होने के कारण यह कैंसर सेल से लड़ने में बहुत मदद करता है तामे को कैंसर ग्रोधी तक्त के रूप में, रिसर्च के रूप में देखा जा रहा है पेट की सभी प्रकार की समश्याओं में तामर जल बहुत ही फाइदे मन्द है यह पेट दर्द, गैस की समश्या, कबजी होना, बदहज्मी की शिकायच इसको धीमे दीमे करके समाप्त कर देता है तामर जल बहुत अच्छा रक्त शोदक माना गया है जिसकी वएशे यह लिवर, किडनी के इंफेक्शन को समाप्त करने में बहुत ही फाइदे मन्द होता है तामे में अंटिवेक्टिरिल, अंटिवाइरल प्रॉपर्टी होने की वएशे यह शरीर में बहुत ही खतरनाक बीमारियों से लड़ने की शक्ती पैदा करता है तामर जल में तामे की भरपूर मात्रा मौजूद होने के कारण यह थाइराइडी समझचा को दूर करने में साहिक होता है यह मेटावालिज्म को बढ़ा कर हाइपो थाइरिज्म को शमाप्त करने की क्रिया को सुचारी रूट से चलाता है तामर जल जैसा की मैंने कहा एंटी अक्सिडेंट और ब्लड पूरिफायर होने के कारण यह मौहासे पिंपल्स को समाप्त करता है जिस से यह चमकदार तुचा को प्रदान करता है जिन लोगों को लिउकोडर्मा की प्रॉलम हो जाती है वो लोगों के लिए तामा बहुत जरूरी होता है क्योंकि मिलैनिन पिगमेंट के लिए तामे की आवशकता होती है इसलिए यह आँखों के लिए बालों के लिए और तुचा के लिए बहुत फाइदिमन होता है तो दोस्तों ये थे थामे के बहुत ही महत पूर्ण फाइदे लेकि इसको लेना कैसा है ये बहुत आवश्क है तामरजल को लगातार 10-15 दिन तर ले सकते हैं उसके बाद 5-10 दिन का गैप करके फिर लें इसे 1-2 महीने मैग्जिमन 3 महीने से उपर ना लें कोई कि तामे की अधिक मात्रा होने की वैसे शरीर में टॉक्सिसिटी बढ़ने का खत्रा हो जाता है तो दोस्तों मैं डॉक्टर शेलिंग सर्मा आपसे बिदा लेता हूँ तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे मॉटिवेट